नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama T V पे। मैं पूनम आपके साथ। कर्नाटक में चार दिन बाद दस मई को वोटिंग होनी है। चुनावी कैंपेन के अंतिम समय में सभी दल मैदान में उतर चुके हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शनिवार को कर्नाटक के सवदत्ती यलम्मा पहुंचे। उन्होंने वहां कांग्रेस पर टिप्पणी करते हुए कहा, ये party Popular Front of India के एजेंडे पर चलती है, सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति करती है। कांग्रेस पार्टी ने हमेशा उत्तर कर्नाटक के किसानों के साथ अन्याय किया है। जब भी कांग्रेस सरकार आई, उन्होंने किसानों पर गोलियां, लाठियां चलाई हैं। वहीं हमारी डबल इंजन की सरकार हर साल दस हज़ार रुपया किसानों के अकाउंट में डाल रही है। कर्नाटक में शुक्रवार को शाह के छह प्रोग्राम होने हैं। सवदत्ती यलम्मा के बाद शाह अथनी पहुंचे। यहां पर उन्होंने जनसभा को संबोधित किया। इसके बाद उन्होंने रायबाग में रोड शो किया। उसके बाद वह चिकोड़ी साथ लगा और यमन मंडी में जनसभा को संबोधित करने पहुंचे। शाम को साढ़े छः बजे बेलगावी नाथ में रोड शो। अमित शाह ने यहां अपने भाषण में कांग्रेस के घोषणा पत्र का जिक्र करते हुए कहा कि कांग्रेस ने श्री राम को ताले में रखा, अब बजरंग बली का अपमान करने का काम किया, ये सब जनता देख रही है। यही नहीं, इन्होंने बार बार सावरकर का भी अपमान किया। उन्होंने शिवाजी महाराज को भुला देने की कोशिश की। कांग्रेस को इतिहास मालूम नहीं है। शाह ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर टिप्पणी करते हुए कहा, राहुल बाबा, आप दस जन्म जिंदा रहोगे तो भी सावरकर जी के बलिदान के दसवें भाग जितना भी नहीं कर पाओगे। इसी के साथ बने रहे Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।